तैयार। आज फिजिक्स में मचाते हैं।
Can you add three unit vectors to get a unit vector? ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, दिमाग वाली क्वेश्चन है। क्या तीन unit vector को जोड़ के अगला unit vector मिल सकता है? आई थिंक सोचो बहुत आसान है। इधर पे एक unit vector मान लो ए कैप, इधर पे दूसरा unit vector मान लो बी कैप, क्योंकि इनके मैग्नीट्यूड बराबर मैग्नीट्यूड सबका बने। इधर पे तीसरा unit vector मान लो सी कैप। यस यस, पहले वाले क्वेश्चन का आंसर है यस। देख लो ये तुम्हारे सामने है, क्योंकि यहाँ पे ए कैप और बी कैप ने एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिया, तो नेट वेक्टर क्या बचा तुम्हारा, रिजल्टेंट तुम्हारा सी कैप बचा। अरे मैग्नीट्यूड तो सबका बना है, अगर दो, दो वेक्टर अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएंगे तो हाँ ये काम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, does your answer change if two unit vectors are along the coordinate axis. चलो मान लेते हैं ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो चलो दो unit vector अपन coordinate axes के अलोंग मान लेते हैं। लेट से एक है तुम्हारा आई कैप, दूसरा है तुम्हारा जे कैप। क्या अब तुम्हारा आंसर चेंज करेगा? नहीं, नहीं करेगा, है ना, है ना। देखो क्यों, क्योंकि अभी मैं तीसरा वेक्टर मान सकता हूं, मैं तीसरा वेक्टर मान सकता हूं। लेट से मैं थर्ड वेक्टर इज दिस, ये मेरा तीसरा वेक्टर है, मेरा तीसरा वेक्टर मैंने ये मान लिया माइनस जे कैप। तो देखो अभी भी इन दोनों को ऐड करूंगा तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे और मुझे रिजल्टेंट क्या बचेगा, ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गए, रिजल्टेंट क्या बचा मेरा, ये बचा मेरा रिजल्टेंट आई कैप। तो अभी भी तीन वेक्टर्स को जोड़ के, तीन वेक्टर्स को ऐड करके मुझे एक unit vector मिल रहा है, है ना, मुझे एक unit vector मिल रहा है और आ, है ना, और उनमें से दो unit vector coordinate axes के अलोंग है ना, ठीक है। पर इसमें अपन केस बना सकते हैं ना, केस वन ये हो गया ना। इस केस वन में अपन ने क्या करा है, अभी भी एक वेक्टर नहीं है, वाई एक्सिस के अलोंग अपन ने दो वेक्टर माने हैं। मान लो ये क्वेश्चन और ज्यादा अच्छा बनता है, एक्चुअली में जो वर्मा सर पूछना चाह रहे थे वो क्वेश्चन ऐसा होना चाहिए था, does your answer change if only two unit vectors, मान लो और अच्छा क्वेश्चन बनाते हैं, इस क्वेश्चन को थोड़ा और, और डिफिकल्ट करते हैं अपन, और डिफिकल्ट करते हैं। अगर मान लो सिर्फ दो ही वेक्टर्स तुम्हारे coordinate axes के अलोंग है तो क्या होगा, सिर्फ दो वेक्टर्स है मान लो कोऑर्डिनेट है ना, तीसरा वेक्टर अलाउड नहीं है, तो अब ये वाला केस पॉसिबल नहीं है, तो अब कैसे करेंगे, है ना। तो सोचो उस केस में क्या होगा, मान लो ये वाला केस अब अपन हटा देते हैं ना कि भाई तीसरा वेक्टर भाई इसके इनके डायरेक्शन में नहीं होना चाहिए, तो क्या ये पॉसिबल है, तो चलो सोचते हैं ना। तो देखो इन दोनों को अगर ऐड करेंगे तो हमको इस डायरेक्शन में एक और unit vector में, एक डायरेक्शन, इस डायरेक्शन में एक वेक्टर मिलेगा जिसका मैग्नीट्यूड होगा रूट टू। अब ये unit vector नहीं है, let's call it a vector है ना, इसको कुछ ए वेक्टर बोल देते हैं ना। इसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा रूट टू, क्योंकि पाइथागोरस है root of one square plus one square root two है ना, ठीक है। तो सोचो अब तुम्हें तीसरा वेक्टर चाहिए, एक वेक्टर ये है, अब तुम्हें तीसरा वेक्टर चाहिए है ना, तो क्या अपन इससे unit vector बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं। इसको सोचो रूट टू को अपन इधर ले लेते हैं ना, ये एक वेक्टर ही तो है यार, व्हाट इज दिस, ये एक वेक्टर ही तो है, ए वेक्टर एक वेक्टर ही तो है जिसका मैग्नीट्यूड कितना है रूट टू, कोई दिक्कत नहीं है। अगला वेक्टर तुम कुछ ऐसा मान लो, लो ये तुम्हारा अगला वेक्टर ये है जिसको तुम ऐड कर रहे हो, इसको बोल देते हो कुछ बी कैप। सोचो इन दोनों वेक्टर को ऐड करेंगे तो क्या आएगा तुम्हारा, ये आएगा रिजल्टेंट है ना, रिजल्टेंट यही आएगा। यहाँ पे सी कैप क्या है, सी कैप एक unit vector क्यों है, सोचो ना, अगर तुम्हें हल्का सा भी आता है इसका मैग्नीट्यूड वन है, ये तुम समझ लो ना, ये अगर 90 डिग्री पे, ये 45 डिग्री पे, ये आइसोसेलेस राइट ट्रायंगल बन रहा है, तो अगर इसका मैग्नीट्यूड वन हो जाए, इसका मैग्नीट्यूड भी वन हो जाए, तो हाइपोटेन्यूज का मैग्नीट्यूड रूट टू होता है। यहाँ पे ये दोनों हेड टू टेल ज्वाइंट है, तो यहाँ पे clearly A vector plus B cap Is equal to C cap है ना, तो तब भी पॉसिबल है। मान लो हमने, हमसे बोला गया है कि भाई सिर्फ दो ही वेक्टर एक्स और वाई एक्सिस के अलोंग होने चाहिए, तो ठीक है भाई यहाँ पे सिर्फ दो ही वेक्टर एक्स और वाई एक्सिस के अलोंग है, है ना, ठीक है। अच्छा एक मिनट रुक जाओ, तब पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये बी वेक्टर देखो एक मिनट, नहीं नहीं ये बी वेक्टर इस केस में नहीं नहीं यहाँ पे अभी भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि बी वेक्टर देखो अभी भी जे कैप के डायरेक्शन में आ गया है। बी वेक्टर एक्चुअली हमारा यही वाला बन गया है ना, बी कैप जो हम बोल रहे हैं वो यही बन गया है, तो पॉसिबल नहीं है। If only two unit vectors are along the coordinate axis, no then it is not possible, क्योंकि उस केस में अगर तुम्हें रिजल्टेंट, तुम्हें इस, इन दोनों का रिजल्टेंट ये चाहिए तो ये जो वेक्टर है वो वाई एक्सिस के अलोंग आ रहा है। अगर इसको तुम वाई एक्सिस के अलोंग नहीं लोगे, मान लो है ना, अभी देखो अभी भी वाई, मान लो तुमने बी कैप अपना ऐसा मान लिया, लेट से तुमने अपना बी कैप ऐसा मान लिया तो आंसर चेंज कर जाएगा। मान लो बी कैप को हल्का सा वाई एक्सिस से ऐसा अलग मान लिया तो नहीं हो सकता, क्योंकि अब ये जो वेक्टर आएगा, ये जो वेक्टर आएगा ये unit vector नहीं होगा, इसका, इसका मैग्नीट्यूड कुछ और होगा ना, क्योंकि इसका मैग्नीट्यूड वन है, ये रूट टू है, ये तुम्हारा जो भी होगा इसका मैग्नीट्यूड वन से ज्यादा होगा। तो अगर सिर्फ दो unit vectors तुम्हें चाहिए एक्स और वाई के अलोंग, और तुम्हें चाहिए कि और तीसरा unit vector ऐसा चाहिए कि रिजल्टेंट अगला unit vector आ जाए, so no it is not possible. तो मैंने कंडीशंस के साथ आंसर बता दिए तुम्हें, है ना, दोनों, है ना, मैंने दोनों आंसर तुम्हें कंडीशन के साथ बता दिए, ठीक है।